Indian monsoon को कवर करेंगे। Indian monsoon जो है बहुत ही अभी भी मिस्टीरियस फिनोमिना है, काफ़ी फैक्टर हैं जो इस पे इफेक्ट करते हैं, ठीक है। अभी तक जो है कोई भी कंफर्म नहीं कह सकता है कि यही जो है फैक्टर इस पे मेनली इफेक्ट करते हैं, लेकिन फिर भी जो मोस्ट प्रोबेबल फैक्टर है आज हम उसको पढ़ेंगे। सबसे पहले तो Indian monsoon जो है इसकी फीचर्स क्या क्या हैं। पहला इसका फीचर है सडन ऑनसेट, ठीक है, ये सडन आता है, ठीक है। दूसरा है इसका ग्रेजुअल एडवांस, धीरे धीरे बढ़ता है ये, ठीक है, और ग्रेजुअली ये रिट्रीट भी करता है, मतलब वापस लौटता है। और इसमें क्या होता है, रीजनल और टेम्पोरल वेरिएशन होता है, ठीक है। अब हम देखेंगे Indian monsoon जो है साउथ वेस्ट मानसून होता है और नॉर्थ ईस्ट मानसून होता है, ठीक है। तो हम साउथ वेस्ट मानसून पहले पढ़ेंगे, फिर हम नॉर्थ ईस्ट मानसून पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसको हम समझने के लिए मान लो ये हमारा इंडिया है, ठीक है। हमें ये पता होना चाहिए कि जो विंड्स होती हैं, विंड्स का मूवमेंट होता है high pressure to low pressure, ठीक है। और हमको एक चीज़ और पता होगी कि ये इक्वेटर होता है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, ठीक है। जो ये प्रेशर बेल्ट होती हैं ये सन के मूवमेंट के साथ शिफ्ट होती हैं, ठीक है। सन जब नॉर्थ हेमिस्फीयर में होता है तो प्रेशर बेल्ट थोड़ा 5 to 10 degree northward हो जाती हैं, ठीक है। और जब साउथ में होता है तो प्रेशर बेल्ट नीचे की तरफ आती हैं, ठीक है। जब Indian monsoon स्टार्ट जब होता है, जब मई में स्टार्ट होता है, ठीक है। और ये इस समय क्या होता है, जो सन होता है वो नॉर्थ हेमिस्फीयर में इंटर कर चुका होता है, ठीक है। जब सन नॉर्थन हेमिस्फीयर में इंटर करता है और इंडिया भी नॉर्थन हेमिस्फीयर में है, ठीक है। मान लो कि ये आपकी इक्वेटर की लाइन है, ठीक है। अब क्या होगा, जब मई जून जुलाई सन जो है नॉर्थन हेमिस्फीयर में आ चुका है, ठीक है। ये इंडिया है, ये हमारे एकदम बीच में से जाती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इंडिया में क्या है, मेन लैंड पे लो प्रेशर जितना इंटेंस होगा उतना ही क्या होगा, जो ओशन यहाँ से इंडियन ओशन है ठीक है, यहाँ से यहाँ पे हाई प्रेशर होगा। क्यों क्या हाई प्रेशर इसलिए होगा क्योंकि जब सन इधर मूवमेंट कर जाएगा तो यहाँ पे इंटेंस हीटिंग होगी, जब हीटिंग होगी तो लो प्रेशर कॉज होगा। और इसके रिलेशन में प्रेशर को हम हमेशा रिलेटिव फिनोमिना मानते हैं, ठीक है। इसके प्रेशर में जो वाटर है, ठीक है, वहाँ पे हाई प्रेशर होगा, तो high pressure to low pressure जो है विंड का मूवमेंट होगा, ठीक है, साउथ वेस्ट मानसून के रूप में। ये तो बहुत अभी इजी फिनोमिना लग रहा है, लेकिन ये लो प्रेशर यहाँ पे कॉज जो हो रहा है, ठीक है, इसको कोई कौन कौन से इफेक्ट इसको अफेक्ट डालेंगे, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं, ठीक है। फिर हम बैक में आते हैं, तो इसमें हम चार पांच चीज़ों को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम Geography में हमें पता होगा कि हमारा इंडिया है जो, यहाँ पे आपका तिब्बतियन प्लेट्यू है, ठीक है। जब सन नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में जाता है, ठीक है, तो जितने भी लैंड मासेस हैं यहाँ पे इंटेंस हीटिंग हो रही होती है। आपको पता है जो तिब्बतियन प्लेट्यू है फ्लैट सरफेस है, ठीक है, तो यहाँ पे जब हीटिंग होती है तो इंटेंस लो प्रेशर क्रिएट होता है, बहुत ही ज़्यादा। जब यहाँ पे इंटेंस लो प्रेशर क्रिएट होता है तो विंड जो होती है अपवर्ड मूवमेंट करेगी, ठीक है, एयर, ठीक है, एयर जो है अपवर्ड मूवमेंट करेगी, ठीक है। और जब ये अपवर्ड मूवमेंट करती है, ये आपका मैं बना देता हूँ अफ्रीका, ठीक है, अफ्रीका को एज्यूम करो आपका, ये अफ्रीका हो गया, ठीक है, और यहाँ पे हो गया आपका, देख रहे थे कि तिब्बतियन प्लेट्यू में, ठीक है, सन के जो नॉर्थन हेमिस्फीयर में मूवमेंट के कारण जो होता है यहाँ पे इंटेंस लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है। जब यहाँ पे इंटेंस लो प्रेशर क्रिएट होता है और तिब्बतियन प्लेट्यू जो इसकी भी हाइट अच्छी खासी है, ठीक है, तो इसकी हाइट होने के कारण, ठीक है, और इंटेंस लो प्रेशर होने के कारण एयर का सडनली अपवर्ड मूवमेंट होता है, ठीक है। अब जब एक्चुअली इसकी हाइट भी ज़्यादा है और जब हाइट ज़्यादा होती है तो हम देखते हैं जो हमारे सरफेस पे जो विंड चलती हैं, ठीक है, north east trade wind, south east trade wind, ठीक है, लेकिन यही जब एक एक्सिस हाइट के ऊपर जाती हैं, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है, प्रेशर जो होता है, प्रेशर जो है ग्रेडियंट जो होता है बहुत ज़्यादा होता है, जिससे क्या होता है वो जो विंड मूवमेंट होता है, ठीक है, वो जेट स्ट्रीम में कन्वर्ट हो जाता है। तो एक लोकल जेट स्ट्रीम जो होती है यहाँ पे चलने लग जाती है, इसको बोलते हैं Tropical easterly jet, ठीक है। ये परमानेंट जेट स्ट्रीम नहीं है, ठीक है। इंटेंस प्रेशर हुआ, ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम आई, ठीक है। अब जब ये आई तो ये जब लो प्रेशर से जब ये बढ़ी ऊपर, ठीक है, तो ये अपने कंपैरेटिवली जो है अगला हाई प्रेशर ढूंढेंगी, ठीक है। और यहाँ पे सबसाइड होती हैं, जो यहाँ सबसाइड होती हैं होती है मस्करीन पे, मस्करीन आइलैंड पे, ठीक है। अब जब एयर सबसाइड होगी तो ऑब्वियसली यहाँ पे हाई प्रेशर हो जाएगा, ठीक है। विंड का अपलिफ्टमेंट होना लो प्रेशर, और विंड यहाँ पे आपकी जो सबसाइड करती है उसको बोलते हैं हाई प्रेशर, ठीक है। तो एयर यहाँ पे सारी आपकी सबसाइड हो गई, हाई प्रेशर हो गया यहाँ पे। अब ये याद रखना, मस्करीन आइलैंड पे जितना ज़्यादा हाई प्रेशर होगा उतना अच्छा हमारा साउथ वेस्ट मानसून होगा, ठीक है। अब देखो जब क्या होता है, यहाँ पे हाई प्रेशर है, अब क्या है हमारे इंटीरियर में लो प्रेशर है सन के कारण, तो अब ये हाई प्रेशर जो है इस लो प्रेशर को फॉलो करेगा, ठीक है। इसी को बोलते हैं साउथ वेस्ट मानसून, ठीक है। ये पहला फिनोमिना हमने पढ़ लिया कि तिब्बतियन प्लेटू का क्या रोल है साउथ वेस्ट मानसून में, ठीक है। अपवर्ड मूवमेंट, एयर का सबसाइड होना मस्करीन आइलैंड पे, और फिर कंपेरेटिवली अगले लो प्रेशर पे जाना साउथ वेस्ट मानसून, ठीक है। अब जब क्या होता है, देखो यहाँ पे क्या है, हाई प्रेशर है, ठीक है। एक लोकल जेट स्ट्रीम और पैदा होती है, ठीक है, जो सोमालियन कोस्ट, ठीक है, यहाँ से टकराती है। जब ये हाई प्रेशर से, तो हाई प्रेशर तो सब जगह जाएगा अपना अपना लो प्रेशर, तो कंपैरेटिवली इस जब ये लो प्रेशर पे जाता है, ठीक है, जब सोमालिया पे टकराता है, ठीक है, तो यहाँ से एक नई स्ट्रीम स्टार्ट होती है, जिसको बोलते हैं सोमालियन जेट, ठीक है, इसे फेंडर जेट भी बोलते हैं, ठीक है। ये क्या करती हैं, साउथ वेस्ट मानसून को और स्ट्रॉन्ग करती हैं, क्योंकि तो एक ऑलरेडी विंड जो है, जो एयर का मूवमेंट जो है साउथ वेस्ट मानसून के रूप में है, ठीक है, इंडियन मेनलैंड पे, और पीछे से क्या है सोमालियन जेट उसको और पुश कर रही है, तो ये और स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो दूसरा याद रखना, जो फेंडर जेट या सोमालियन जेट स्ट्रीम बोलते हैं इसको, ये एयर जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है साउथ वेस्ट मानसून मतलब Indian monsoon और अच्छा होगा, और यहाँ पे उतनी अच्छी रेन फॉल होगी। तो हमने दो रीजन पढ़ लिए, ठीक है। अब तीसरा हम पढ़ेंगे सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम का क्या रीजन है, ये ITCZ, ठीक है। हमें बताया कि ये इक्वेटर है आपका, ठीक है, इक्वेटर पे ये सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर या सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर, यहाँ पे क्या है आपका ट्रेड विंड्स चलते हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड और साउथ वेस्ट ट्रेड विंड, ठीक है। तो ये ट्रेड विंड जहाँ पे आपकी मिलती हैं, ठीक है, ये ट्रेड विंड इधर से है, ये ट्रेड विंड ये है, ठीक है, तो जहाँ पे ये मिलती हैं इसको बोलते हैं इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन, ठीक है, ITCZ। तो ITCZ का मतलब है नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड, ठीक है, और साउथ ईस्ट ट्रेड विंड, ठीक है। ये जहाँ पे मिलेंगी वहाँ पे बनेगा ITCZ। ये मैं विंड में आपको अलग से पढ़ाऊंगा, इसलिए अभी बहुत शॉर्ट में बताया आपको, ठीक है। तो जैसे ही ITCZ बनेगा, ठीक है, अब ये ITCZ जैसे जैसे सन के अपेरेंटली, ठीक है, मूव करेगा, ये जहाँ जहाँ जाएगा ITCZ वहाँ पे क्या कहते हैं प्रेसिपिटेशन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे, ठीक है। और कैसे होंगे अब देखो आप यहाँ पे कि जैसे मान लो ये आपका नीचे इक्वेटर था, सन जो है नॉर्थन हेमिस्फीयर में आ गया है अपेरेंटली, ठीक है। अब क्या होता है, ये ITCZ भी स्लाइटली शिफ्ट कर जाता है 5 to 10 degree latitude northward side, ठीक है। जब मान लो ये ITCZ आपका जून जुलाई में यहाँ पे आ गया ITCZ, ठीक है, तो ये यहाँ पे लो प्रेशर सेल, ये लो प्रेशर सेल होती हैं जो, ठीक है, ये ITCZ में जब मर्ज हो जाती हैं, ठीक है, ये जब इसमें मर्ज हो जाएगी सन के मूवमेंट के साथ, तो ITCZ जो है और स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है, और टिबेटियन प्लेटू पे और ज़्यादा लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसको ट्रफ भी बोलते हैं, ठीक है, लो प्रेशर सेल भी कहते हैं। तो आप यहाँ पे लिखोगे जब लो प्रेशर सेल सन के अपरेंट मूवमेंट से ITCZ से मर्ज हो जाती है, ITCZ वो अपना अलग रोल कर रहा है, वो भी जरूरी है हमारे प्रेसिपिटेशन के लिए, ठीक है, मानसून के लिए। लेकिन अगर उसमें लो प्रेशर सेल भी और मिल गई उसके संग, तो यहाँ पे तिब्बतियन प्लेटू और लो प्रेशर हो जाएगा इंटेंस। जितना लो प्रेशर इंटेंस होगा तो उतना ही ईस्टर्ली जेट और स्ट्रांग होगी, उतना ही मस्करीन आइलैंड पे सबसाइड होगी और उतना ही साउथ वेस्ट मानसून होगा। तो पिछले वाले में इसको आप लिंक कर दो, एक चेन चल रही है, ठीक है। अब जो इसका तीसरा रीजन है इसका, वो जो है इनडायरेक्ट रीजन है, ठीक है, Indian Ocean dipole, El Nino, ठीक है, और ला नीना, इनका क्या इफेक्ट है अब हम वो पढ़ेंगे Indian monsoon पे। इसमें एक चीज़ और रह गई थी, सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम, ठीक है, सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम, ठीक है। इसमें क्या होता है कि सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो होती है आपका मई तक क्या रहती है, इंडियन मेनलैंड पे रहती है, ठीक है ना। और ये क्या करती है, हाई प्रेशर सेल होती है, ठीक है, इंडिया में, ठीक है। ये हाई प्रेशर है, ये लो प्रेशर है, ये हाई प्रेशर है, ठीक है। जब क्या होता है, मई का फर्स्ट वीक आता है, तो ये क्या होता है, नॉर्थवर्ड मूवमेंट करने लग जाती है, ठीक है। जब ये नॉर्थवर्ड मूवमेंट करेगी तो हिमालय के ये शिफ्ट हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। और जैसे ये इंडिया की मेनलैंड से हटेगी तो ये क्या करेगा, ये हाई प्रेशर भी यहाँ से हटेगा, ठीक है। और जैसे ये हाई प्रेशर हटेगा तो फिर लो प्रेशर आएगा। तो सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम, ठीक है, इनका मई में इंडिया की मेनलैंड से जाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो क्या होगा, मानसून हमारा हमेशा, जो मानसून का ऑनसेट होगा हमेशा लेट होगा, ठीक है।
इस बार यूपीएससी ने क्वेश्चन भी इसी पे पूछा था कि 2017 के मानसून पे क्या क्या इफेक्ट थे, क्या क्या उसके रीजन थे कि जो मानसून जो अच्छा नहीं हुआ, ठीक है। अब क्या होता है, कभी कभी क्या होता है, ये हाई प्रेशर जो होता है फ्लक्चुएट करता रहता है, ठीक है। तो जो सीजनल विंड मूवमेंट होता है, ठीक है, जिसे लू बोलते हैं नॉर्थ इंडिया में, ठीक है। तो लू आना का मतलब पहचान हो रहा है कि सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जाने वाली है, क्योंकि वो फ्लक्चुएट करना स्टार्ट हो जाती हैं। और फिर जब ये इनकी ब्रांच हमारे हिमालय के नॉर्थ पर चल जाती हैं तो इंडिया में लो प्रेशर क्रिएट होता है, ठीक है। और फिर क्या होता है, जब ये हमारा आता है मई, जून, जुलाई, अगस्त, ठीक है, सितंबर, ठीक है, अक्टूबर, नवंबर में, ठीक है, इस मंथ में क्या होती हैं, ये सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम फिर से अपनी पोजीशन में आने लग जाती हैं। क्यों? क्योंकि उस समय क्या होता है, सन का अपरेंटली मूवमेंट जो होता है साउथर्न हेमिस्फीयर में स्टार्ट होने लग जाता है, ठीक है। जब ये इक्विनॉक्स पढ़े थे आपने, उसी को मैं बता रहा हूँ। जब सन जो है साउथर्न हेमिस्फीयर में जाने लगता है तो प्रेशर बेल्ट भी साउथ की तरफ फिक्स होती हैं। जब प्रेशर बेल्ट साउथ की तरफ फिक्स होने लगती हैं तो मेडिटेरियन सी है यहाँ पे, ठीक है। तो मेडिटेरेनियन सी जो सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम चल रही है, ठीक है, वो भी इंडिया की तरफ शिफ्ट हो जाती है। जैसे इंडिया की तरफ शिफ्ट होती है तो फिर से वही हाई प्रेशर आ गया, और ये आ गया तो मतलब मानसून जाने वाला है, ठीक है। तो हमें सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम को इंडिया के ऊपर से हटाना है, ये याद कर चलो, तो आपका लो प्रेशर क्रिएट होगा, नहीं तो लो प्रेशर क्रिएट नहीं होगा, ठीक है। तो इस वीडियो को मैं अभी यहीं पे स्टॉप करता हूँ। अगले वीडियो में आपको अल नीनो, ला नीना और इंडियन ओशन डाइपोल पूरा समझाऊंगा। फिर मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ कि Indian monsoon जो होता है उस पर ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट, ये इसका हमें आपको दिखाना है। फिर दूसरा आपको सोमाली जेट का इफेक्ट दिखाना है, जिसे फेंडर्स जेट भी बोलते हैं। फिर आपको सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम दिखानी है। फिर आपको ITCZ का जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया था, ठीक है। फिर आपको लो प्रेशर सेल, ठीक है, जिसे लो प्रेशर ट्रफ भी बोलते हैं। इन चारों का आप दिखा दोगे, 1 2 3 4 5, पांचों का कॉम्बिनेशन जो होता है वो पूरा Indian monsoon पे इफेक्ट करता है, ये सारे मिलके करते हैं, ठीक है। अब इसको डायरेक्ट इनडायरेक्टली जो करते हैं वो है Indian ocean dipole, El Nino और ला नीना, ठीक है। इसको आप नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ते हैं, ठीक है। पूरा इसका रिवीजन करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you very much.